सुप्रिम कोट अब ये विचार कर रहा है कि क्या SC, ST और OBC के अंदर आरक्षन का लाव ज़रुरत मंदों को पहुचाने के लिए इन समूहों में सब कैटेगरी बनाई जा सकती है सुप्रिम कोट की मंसा है कि अनुसूचित जन जाती और पिछडे वर्क के अरक्षन का लाव इन समूहों के उन लोगों को मिले जो अत्याधिक पिछडे हुए हैं देश की सरवोच अदालत ने इस मामले पर विचार करने के लिए साथ जज़ों की एक संवेधानिक बैंच का गठन करने का फैसला लिया है ये खंड़ पीठ इस विशे पर विचार करेगी कि क्या SC, ST और OBC आरक्षन सूची के अंदर ही एक और उपसूची तयार की जाएं ताकि इसका फाइदा इन ही तीन समूहों के अत्यांत पिछडे लोगों को मिल सके इस मामले पर सुनवाई के दोरान आज अदालत ने कहा कि अगर राज्य सरकार के पास आरक्षन देने की सकती होती है तो वह उपवरगी करन करने की भी सकती रखती है और इस प्रकार के उपवरगी करन को आरक्षन की सूची के साथ छेड़ छाड़ के बराबर नहीं माना ज सकता है वहाई सुप्रीम कोट की पांच जजों की बैंच ने कहा कि राजी की विधान सभा अनुसूचित जाती समूह के अंदर कुछ विशेश जातियों को विशेश सुविधा देने का कानून बन सकता है